नमस्कार मैं अनुराग सुखला साय कचार योग विसे उत्तरब्रदेश राजजर्सी टंडन मुक्ति विस्विद्याले प्रयागा प्रेश सिछार्थियों आज के इस ओनलाइन क्लास में आपका स्वागत है सिछार्थियों पिछले जो हमारा रिकार्डिंग हुआ ओनलाइन लेक्चर रिकार्ड किया गया था उसमें हम सभी ने महरसी पतंजली द्वारा रचित पतंजली योग सुत्र के पहले पाद समाधी पाद में पहले से लेके 31 सुत्र तक हम लोगों ने अध्यन किया अभी तक हम नो योग के पडिभासा चित चित विछेप चित के प्रकार इस्वर इस्वर के सरूप उनके गुण उनको किस नाम से पुकाडा जाता है अभ्यास वेराग आदिका अध्यन करते करते अभी हम पिछला जो हमारा सत्र रहा उसमें हम लोगों ने योग और उसके विग्न जिसको हम हमारे योग के विशे में योग अंत्राई के नाम से हम लोग जानते हैं उसका अध्यन किया था उन योग अंत्राई के साथ जो नव योग अंत्राई थे उसके साथ हमने सब इच्छेप या सब हुआ जिसको हम लोगों ने पढ़ा था आज की सत्र में हम उससे आगे अध्यन करेंगे तो आज ये शुरुआत करते हैं हमारा जो पहला बिसे रहा है पतंजली योगसुत उसका ब्लाक वन से यूनिट नंबर थ्री पे हम लोग पहुँच चुके हैं अब इसके आगे का हम लोग देखते हैं जैसा कि अभी हमने बताया कि पिछले सत्र में हम लोग ने योग और उसके विग्ण को हमने पढ़ा था आज उसके आगे से देखते हैं तो यहां पे दिखिए हैं ये विग्ण बार-बार मन को देलित करते रहते हैं इन्हें सांध करने पर महरसी ने कुछ बिसे दिया है य जो बिग्ण आ रहे थे योग के अंत्राय जिसको हम लोगों ने पढ़ा था उसको सांध करने का उपाए महरसी ने इसी पतंजली योग सूत्र में पहले ही पादम बताया है तो वह सूत्र उन्होंने दिया तत्व प्रति सेधार्थम एक तत्व अभ्यास अर्था उन बिच बिच्छेपों को दूर करने के लिए एक तत्व का अभ्यास करना चाहिए समझना है कि हम लोग योग में लगे हैं योग की प्राप्ती की तरफ बढ़ रहे हैं यम से सुरू करेंगे समाधी तक जाएंगे उस इस्थिती को प्राप्त करने के लिए हम क्या करते हैं एक तत् में क्या समझना है कि वह एक तत्त्त क्या है तो हम जानते हैं नाम या रूप में किसी एक में लगा लिजिए जो भी आप इसमनल कर रहे हैं तो कोई एक तत्तो का ही अभ्यास योग के समय करतना ही चाहिए किसी मतलब एक कारे को करते समय किसी अन्यकार को नहीं करना चाहिए तब वो वास्तों में हमारा मन जो देलित हो रहा था जो भटक रहा था वो हमारे करती हूं हमको उसी कारी को बहुत ही मन लगा के करना चाहिए इस सूत्र का एक तलाब ये भी है जिसको हम अपने इस लौकिक जीवन में भी लागू कर सकते हैं या बहुत जीवन में जिसको हम अपने आचरण में ला सकते हैं और अपने जीवन में सभलता प्राप्त कर सकते है फिर क्या करते हैं मारसी च्छड में नाम देखें उसका एक्स्प्लेनेशन हम बता रहे हैं कि च्छड में नाम च्छड में रूप ऐसा नहीं होना चाहिए मतलब बारवार किसी ओसी जो भी आप काम करें उसको बारवार बदलें मत जो भी जो भी योग क्रिया में आप própria पूरुनता कच आने तक उस में लगे रहे रहे जिससे मन अधिक लगता हो, उसी में अधिक देर तक अभ्यास बढ़ाएं, इस प्रकार करने से विग्न सांत हो जाते हैं, चित बृत्ती भजन में लगने वाली हो जाती है, क्योंकि हम योग का अध्यन कर रहे हैं, तो योग में वास्तों में हमको कहां तक पहुचना, समाधी तक की अवस्ता तक हमें जाना है, तो समाधी तक की अवस्ता में पहुचने के लिए, हमें step by step ध्याना, ध्यान समाधी तक हम पहुचते हैं, तो वास्तों में जब हम सिच्छारते उस योग के आखरी स्टेश तक पहुचते हैं, तो वहां हमारा मन पहले ध्यान में आएगा फिर समादी उपर प्राप्त होगा तो ध्यान में जैसा कि हम जानते किसी एक बिंदू पर कंसेंट्रेट किया जाता तो महरसी एक तरह से यहां पर वही विशे रखना चाह रहा है कि आप जो भी ध्यान कर रहे हैं जो भी कारे करें किसी एक विशे पर ही कंसेंट्रेट होके य आगे करते हैं क्योंकि हम लोग क्या इसी संसार में लगे हैं योग में जो भी बंदू लगे हैं इसी संसार में लगे हैं कहीं बाहर तो जा नहीं रहे तो इसी संसार में रहके भजन करते हैं भरले बुरे लोग टकराते ही रहते हैं उसमें दिरलेप रहने की विधी बताते है अब क्या है आप भजन साधना कर रहे हैं योग मारिक पर लगे हैं अपने कार में लगे हैं तो आपको अच्छे लोग भी मिलेंगे बुरे लोग में भी मिलेंगे प्रेस इचारती यहां पर देखे जो वास्तों में आज के समय में हम जो भी कार कर रहे हैं जिस भी क्रिया को क कर रहें वास्त योग ही नहीं अन्य जो भी आपके जीवन में जो भी आप कार करना उस पे भी यह विसाय हमको सहयता दे रहा है महर्सी पतंजली का जो पातंजल योग सूत्र है वो सभी के लिए उतना ही लाब्दायक है ठीक है तो यहां पर देखे क्या है तो इन्होंनों इस पष्ट कहा कि आपको भले बुरे लोग भी इसी संसार में मिलें क्योंकि आप हम और आप सभी लोग इसी संसार में रह रह रहे हैं फिर उसके लिए उन्होंने क्या क्या उससे निरलेव रहने की विधी उन्होंने भी ब उपेच्छाडाम सुख दुख पुन्यापुन्द विस्याडाम भाउनात चित प्रसाधनम मैत्री करुणा मुदिता उपेच्छा के सासा सुख दुख पुन्यापुन्द भाउनात चित प्रसाधनम इसको हम समझने का प्रयास करेंगे तो क्या कहते हैं महरसी सुखी दुखी पुन्यात्मा और पापियों के विशे में यथा कम, मित्रता, दया, प्रसंदता और उपेच्छा की भाउना से चित निर्मल हो जाता तो क्या होना चाहिए तो मैत्री, मैत्री क्या है सुखी वेक्ति अगर है तो उसे आपकी मित्रता कर लीजिए दुखी वेक्ति है तो आपको करना अर्था दया करनी चाहिए मुदिता अगर कोई कार अच्छा कर रहा है या पुन्य कार कर रहा है तो उसकी आप प्रसंदता करिए फिर क्या करता है उपेच्छा उपेच्छाडा पापियों का मतलब जो गलत कार कर रहे हैं उनसे असंग रही उनकी उपेच्छा करिए मैत्री दया प्रसंदता और उपेच्छा की भावना से ये चित्त क्या होगा ये मन क्या होगा ये निरमल हो जाता है तो ये चार तरीका उन्होंने महर्शी ने बताए कि संसार में आप रहेंगे तो इस तरह के लोग मिलेंगे और जो जिस पकार के आउस्था वाले हैं उनके साथ वैसा ही गुण धर्म हम को करना है वैसा ही उनके साथ बेवार करना है आगे बढ़ते हैं इसको और अच्छे समझेंगे फिर कहते हैं राग रोस इस्षा मद मोह असुया अपकार द्वेस इत्यादी चित के मल है या चित की गंदगी है इस सब चीजों से आपका मन निर्मल नहीं हो रहा है राग रोस इस्षा मद मोह असुया आपकार द्वेस इत् संद करने से आपको रोकते हैं इस से आपके अंदर विकार उच्पन होता है फिर क्या करना है फिर महरसी करते हैं इन सबसे बचना फिर राम चरित मानस का एक उधराना देखते हैं बावा तुलसी करते हैं राग रोस इर्सा मद मोह जनी सपने हूं इनके बस हूं मतलब इन ची यहां पर हम लोगों को सचेत करते हैं फिर आगे कहते हैं इन मलों से निविट्टी हितू तस्तु सूत में महर्शी कहते हैं कि सुखी वेक्तियों के प्रती मैत्री भाव देखिए अभी हमने पढ़ा था सुखी वेक्तियों के प्रती मैत्री भाव रखना चाहिए गीता में है कि बाहर संसार के विशे भोगों में अनासक्त पुरुस अंतर आत्मा में जो सुख है उस सुख को प्राप्त होता है कि बाहर जो चीजे हैं बहुतिक चीजे हैं उनसे उपर उठा हुआ व्यक्ति जो अंतर आत्मा में सुखी है वो वास्तिविक सुख को प्राप्त करता है वास्तों मुझ सुख altogether फिर करते हैं वह पूरूज़ पर ब्रम प्रमात्मा के साथ मिलने उक्त अनात्मा वाला है इसलिए वह अच्छे सुख का अड़़्ों करता है जिस सुख कभी च्षै नहीं है मतलब अच्छे का अर्थात हम समझ पाने जिसका कभी च्छे ना हो तो इस परमात्मा उस योग में लगे हुए साधक को अच्छे सुख की प्राप्ति हो जाती है जो इन महरसी के द्वारा बताए हो सुत्रों पे धिर्दर योग में बढ़ता है इस सुख का उपभोग कौन कर सकता है तो बाहर की विशेभोगों से अनासक्त है ऐसे सुखी व्यक्तियू में प्रीति रखने से साधना में सैधना में सहीओं मिलता है फिर अभी हमने क्या पढ़त मैत्री करणना मुदिता उपे चयाड़ा सुख दुखत हम है विस्याड़ा भावनात्चित पचाद नमी सुत्र है उसी का हमने यहां पर हाँ दिखें उपभो कौन करता है इसके आगे बढ़ते हैं सहेता मिलते हैं समस्त आप्त पुरसों की वाड़ी में सुख एक प्रकार का है एक हरी की भक्ति यह राम चरी आप्त पुरस कौन है जिन्होंने परमात्मा के साथ या जो योग की प् को अच्छे सुख या पूर्ण सुख देता है फिर राम चरीत मानस में भी है सुर्ति पुरान सब्ग्रंथ कहाई ही रगुपति भगत बिना सुख ना ही हिमते अनल प्रकट बरू हो ही बिमुख राम सुख पावन को ही तो एक स्वर के प्रति जैसा कि अभी मार्शी पतंज दिली ने कहा कि प्रसीदार प्रतित से धार्थम एक तत्तो अभ्यास सा एक तत्तो का अभ्यास करना तो यहां पर भी बार बार चाहे गीता आपने देखा अभी बाबा तुच्छी का राम चरीत मानस में भी हमने देखा सब लोगों ने क्या कहा कि एक तत्तो का अभ्यास कर करने दृरचे होड़ाती जहां अच्छ अच्य को कभी सब्सक्राइक और इन इस्वर्व में मैं रहा हो से चित्र निरौद की दिसास को प्राप्त कर लिया है से कोसे पूर्चोचों के सांद में ऐसे पूर्च stupid प्रति मित्रता की भाव रखना चाहिए और इससे क्या होगा धीरे धरे आपका मन निर्मल हो जाएगा क्योंकि उनकी संगती से जो भी प्लब्दी होगी वो साधना पारायन या साधन के में आपको लाब देनी वाली होगी इसी प्रकार संसार में फसे आकंठ डूबे दुखी वेक्टियों के प्रति दया की भावना होनी चाहिए न की घ्रना की तो अगर आप के जो संसार में और भी लोग हैं जैसे जो संसार में फसे हुए हैं उन्ही राग रोस मद इस्या में फसे हुए उनके प्रति आपको कौन सी भावना रखनी चाहिए दया की भावना रखनी उनके प्रति दयावान बनी है नकी घ्रणा करनी चाहिए ऐसा सुत्रुम भरसी ने बताया फिर देखे एक उधारन के माध्यम से समझते हैं कहा गया कि सीता माता ने रामण को विच्छा देने के लिए दया किया जिसका प्रणाम उन्हें लंका में जाना पड़ा एक इस्तर से पहले साधक के लिए दया का विधान नहीं है उसे सतत चिंतन में ही अनुरक्त रहने का विधान है दया संत का सहज सुभाव साधक को भी दुखियों के प्रति करुणा की भावना रखने चाहिए कि दुख निर्वत्ति है तो किरिया सील हो उठने में अंतर है जिसके लिए आदेशों के अनुपात में ही सलगन होना चाहिए अब देखे दया माता सीता ने रामवार के प्रति एक तरह से दया ही किया बिच्छा देने का तो उसका क्या वो मिला प्रडाम क्या हुआ था उनको लंका जाना पड़ा तो यहां पर जब तक आप योग में लगे हुए हैं अपने किसी एक कार में लगे हैं तब तक आपको उसी में पूर्ण रूप से लगे रहने का आदेश दिया जा रहा है जब तक कोई आपके गुरुजन या अन्य लोग को आपको आदेश ना दें तब तक आप किसी परति या अन्य किसी कार में ना सलंग हो उसी कार में लगे इस नियत कर्म का वर्णन स्री कृष्ण भवान में किया है, अगर उस आच्रण में कोई लगा हुआ है, तो उस कर्म को करने वालों के प्रति हमें कैसी भावना रखनी चाहिए? प्रसंदता की भावना रखनी चाहिए. यह विधी है, इन सुपानों पर मुझे भी चलना चाहिए. उनकी नकल करने लगे, उनमें दोस ढूंड़ने लगे. अगर कोई उस कर्म को लग करना है, तो आप आपको भी वही करम करना है, न कि उनका नकल करी, क्योंकि नकल और दोस ढूंडने से आप मकल्यार या उस योग की प्राप्ति नहीं होगी जिसके लिए आप लगे हैं, पापात्मा अर्थाप जो पतन की ओर उन्मुख है, ऐसे लोगों का संसर्ग होने पर उनके गुण दोसो से तटस्त रहना चाहिए, महरसी पतन्जली के द्वारा बताया गया है, सूत्र हमको अपने इस जीवन में भी लागू करने में बड़ी सफलता मिलेगी, अगर कोई गुण दोसों से युग्त है, कुछ न कुछ गुण रहते ही हैं लोगों में, और दोस भी कुछ न कुछ ऐसे लोगों के संसर्ग रहने पे उनके गुण और दोसों से अलग रही है, न कि उस वक्ति से अलग रहना है, तो कभी कोई वक्ति खराब नहीं होता है, ऐसा यहां पे अर्थ निकल के आ रहा है, उदासी फिर, देखिए राम चरित मानस में भी एक सुत्र है, उदासी नित रही गुसाई, खल पर हर ही स्वान की नाई, उनका त्याग नहीं है, असंग रहना चाहिए, त्याग नहीं कर सकते आप, क्योंकि संसार में है, तो हर तरह के लोग आपको कभी न कभी मिलेंगी, अच्छे लोग मिलेंगे, बुरे लोग मिलेंगे, संसार है, तो उनका त्या को और अच्छा सा किया जाए थिदे के व्यक्ति बुरा नहीं होता उसकी प्रस्थिती ही ऐसी है ठीक ना आप उनसे कुछ ग्रहन को इस भावनाओं से चित निर्मल होने लगता है तो वास्तो में मन को निर्मल करनाए हैं चित बर दोसों से असंग यहां पर फिर चित बरती को स्वच्छ करने के लिए अन्द उपाय बताते हैं फिर आगे चोतिश्वे सूत्र में महर्शी करते हैं प्रचरधन विधाराभ्याम वा प्रानस अब यहां पर प्राण वायू की माध्यम से कैसे अपने आपको अपने चित्त का निरमल मन को निरमल कर सकते हैं वो मार्ग बत है कि प्राण वायू को बार बार निकाले और थोड़ी दिर रोकिए हम लोगों ने प्राणायाम का भी बहुत नाम सुना है प्राणायाम करने से भी लोग कहते हैं कि मन निरमल होता है मन इस्थिर हो जाता है एक अगरिचित होने लगता है तो वही यहां पर वही बात करते हैं कि मन को नियंत्रित और कारकी कुसलता लाने के लिए मन का नियंत्रित होना जरूरी हो तो इस मन को नियंत्रित करने के लिए आप क्या कर सकते हैं प्राण वायू को भी बार बार बाहर निकाल के थोड़ी दिर उसे रोक सकते हैं उससे भी मन इस्थिर हो जाता है उसे बाहर रोके, बार बार स्वाज बाहर निकाले और रोके, चार छे बार ऐसा करने से दूसित वायु बंदल बाहर हो जाता है, चिंतन में बैठने पर मन सिग्र एकागर हो जाता है, चिंतन भजन नाम रूप में अधिक मन अधिक लगने लगता है, चिंतन नाम रूप में म योग की प्राप्ति के लिए मन दम इस्थिर हो गया चित को इस्थिर करने का अन्य उपाए भी बतलाते हैं एक और उपाए महरसी ने इसी पतंजिली योग सुत्र में दिया है विशेवती वाग प्रवृत्ति रुत्पन्नामन सा इस्थिती निबंधनी हमारा जो विशेवस् है योग चित्वृत्ति का निरोध उन्तराइों से मुक्ति इस्वर-प्रणिधान नाम ना मुरूख का सतत, चिन्तन इन विशियों में लव लग जाए। प्रवर्ति जग जाए। विशे के अनुरूप प्रवर्ति, मन की इस्थति को बाधने वाली होती है। जो भी आप विशे कर रहे हैं। अभी जैसा कि एक तत्युका अभ्यास हमने पढ़ा जो भी विशय कर रहे हैं उस एक विशय में जब लगे रहेंगे प्रवित्ती बनी रहेगी तो आप धिरे धिरे उस पे इस्थिरता प्राप्त कर ले जाएंगे अभी हमने इस विशय में देखे हैं यहां पर क्या पढ़ा योग योग चित्वृत्ति का निरोध अंत्राय से मुक्ति इस्वर प्रणिधान नाम रूप का सत्त चिंतन यह सभी हम लोगों ने महरसी पतंजली के इसी पाद में समाधी पाद जो अभी हमने पहला पाद है उसम या मन निरमल की ताकी अवस्था प्राप्त हो सकती है आगे कहते हैं मन को इस्थिर करने में सहायक होता है चिंतन का इस्थर उन्नत हो जाने पर इसुरी सवयोग मिलने लगता है और वह भी मन इस्थिर करने में सहायक मिलता है तो यहां बार बार मन को इस्थिर करने पर या सुकुर्ण का निरोद योग तो सारा ध्यान या सारा इसी प्रोड़ा निर्मल कर ले जाएं मन को कुण्य का अगरता कर ले जाएं तब ही आपको योग की प्राप्ति होगी तुम्हारसी के द्वारा यह व्रड़न लगभग उसी दिशा में बढ़ रहा है अब हम देखते हैं फिर एक उन्होंने सुत्रया विस्व का वाज जोतिस्मति इससे क्या होगा प्रकास मैं जोतिर मैं द्रिष्टा एक मात परमात्मा है उस जोतिर स्वरूप द्रिष्टा का दर्सन होने पर भी मन की तरंगे सांथ हो जाती है अर्थात कुछ एक प्रकास है जिसको हम लोग आंतरी कुर्जा कहते हैं जिसको हम लोग या यूँ कहें महरसी पतंजली ने आत्मा को सत्यमाना है उस आत्मा का दर्सन होने पर भी यहां पर प्रकास में जोतिर मैं द्रिष्टा उस आत्मा के विसे में वर्लन करें महरसी एक ब सांथ हो जाती है, ऐसा उन्होंने गता है कि जो मन भटक रहा था एकाग रिचित नहीं था अलग-अलग बिसुम जा रहा था, वो क्या हो जाएंगी सांथ हो जाती है, और भगवान के अनुकूलता का अनुभाव कर साधक का उस्सा बढ़ जाता है उस अनुकूलता में, जैसे थोड़ा सा शबलता आपको किसी कार में मिलता है तो आपका उस्सा बढ़ जाता है तो यहीं पे महरसी, इसका वर्णन इस सूत्र के माधम से करहे हैं, तो आपको योग में उस थोड़ा सा लाब मिलने पर आपका उस्सा बढ़ जाएगा यह दर्शन विग्णों का समन कर मन को स्थिर करने में सहायक होता है फिर यह जो थोड़ा सा लाब मिला, इसका क्या लाब मिला मन स्थिर करने में अभी सहायक हो जाता है आगे कहते हैं वित राग विसेम वा चित्तम वित राग अर्थात राग मुक्त महापुरसों की जीवन चरया का अंता करण में धारना करने पर चित इस्थिर हो जाता है चित इस्थिर का एक तरीका यह भी है कि जो महापुरुस हैं, जो योग मार्क पर लगे हैं, उनकी जीवन चारया का अंता करण में धारना करने पर भी चित इस्थिर हो जाता है। जो यह अपना सेशन रहा, इसमें हमने योग अंतरायों या विगनों को दूर करने के उपाये पर चर्चा किया। यह चर्चा बहुत ही महत्पूर है क्योंकि हम को प्राप्त क्या करना हैं, मन की निर्मलता को प्राप्त करना है। चित निरोध की अवस्था तक हमको जाना दुवारा ये 32 से लेके 37 सूत्र तक इन 5 सूत्रों में मन को इस्थिर करने या योग की परम प्राकाष्ठा को प्राप्त करने के लिए आपको कौन से क्रिया करनी है किस तरह से आप उस कारे को कर सकते हैं उसका वर्डन यहां किया गया है इसके आगे अगले ही सेशन में बहुत धन्यवाद।